Welcome friends, welcome to education channel. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Education चैनल पर। शुरू करेंगे आज का current affairs, editorial analysis and important information. So what's the first news? पहली जो टॉपिक है that's regarding a disaster. Hyderabad में ये डिज़ास्टर हुआ है और इसमें 16 लोग जो हैं उनकी डेथ हो गई है इन ओवरनाइट रेन। इंपॉर्टेंट क्या है इसमें, इस न्यूज़ में दो तीन चीज़ इंपॉर्टेंट है। It's a disaster, so National Disaster Management Act, it comes into the picture. और कौन-कौन इसमें इंपॉर्टेंट हो जाते हैं? इसमें NDRF, National Disaster Response Force, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। जो रेस्क्यू एंड, uh, रिहेबिलिटेशन टीम है वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। District administration, district police, including the army which is in stand by, ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इसमें। और साथ ही साथ डिजास्टर से रिलेटेड, अ, जितने भी, अ, टर्म्स हैं that comes into the picture, ये सभी इंपॉर्टेंट इसमें हो जाते हैं न्यूज़ में। ये एक न्यूज़ है, बट एक, अ, अगर आप एग्जाम के पर्सपेक्टिव से देखें तो एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है डिज़ास्टर। Upsc का डिज़ास्टर मैनेजमेंट, अ, Upsc में एक बहुत इंपॉर्टेंट, अ, पार्ट है और उससे लगातार क्वेश्चंस भी आते हैं और इसके बारे में कई बार बता चुका हूँ। जो बेसिकली मैंने आपको बताया डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट्स हैं, एनडीआरएफ है, एसडीआरएफ है, इस पर आपको फोकस करना है। एंड, uh, एक, uh, इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैंने कल ही बताया था, वो मैंने बताया था कि यूनाइटेड नेशंस की जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने कहा था कि लास्ट 20 ईयर्स में जो नंबर ऑफ डिजास्टर्स हैं वो इंक्रीज़ हुए हैं, डबल हो गए हैं। वो किसकी वजह से हुए हैं? क्लाइमेट चेंज की वजह से उन्होंने, अ, किया था। उसमें डेटा था, पूरा फिगर था। तो आपने पिछले दो दिन से अगर आपने Current Affairs देखा होगा मेरा इस वीडियो पे, तो वो मैंने आपको कहा था कि अपने नोट में उसको नोट कर लीजिएगा, जो भी डेटा है, जो भी एजेंसी है, उन सब की इन्फॉर्मेशन। तो I hope कि आपने किया होगा, नहीं किया है तो उसको कर लीजिएगा। पिछला वीडियो जाके देख के Current Affairs से रिलेटेड वो डिजास्टर से इंपॉर्टेंट रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है वो आप डाल लीजिएगा। So that is one part. Second part ये है कि how to tackle disaster. तो इस पर भी मैंने प्रीवियस जो मेरे सेशंस थे इसमें मैं क्वेश्चन पूछ चुका हूँ कि इंडिया में जोग्राफिकल पर्सपेक्टिव के हिसाब से, uh, how vulnerable is India, uh, कैसे क्या-क्या वल्नरेबिलिटी है। फॉर एग्जांपल अर्थक्वेक, uh, के क्या चांसेस हैं, सुनामी के क्या चांसेस हैं, साइक्लोन के क्या चांसेस हैं, and how to tackle such a situations. Rescue rehabilitation अगर आपको करना है तो वो कैसे उसमें कदम उठाने हैं। तो डिटेल क्वेश्चंस मैं ऑलरेडी पूछा है मैंने, but once again I ask you कि आप इस पे डिटेल अपना मेंस का आंसर प्रिपेयर करिए। जो हिंट है मैंने आपको दे दिया क्या क्या टॉपिक्स आप कवर करेंगे, तो इन पूरे को समराइज करते हुए राइट, uh, मेंस आंसर इन सभी चीज़ों को इंक्लूड करते हुए।
So that's related regarding the disaster management. Now what is this? This is regarding economics plus political science. इसमें क्या है, इसमें सुप्रीम कोर्ट एंड सेंटर से रिलेटेड है। एंड uh, हमें मालूम है कि जो लोन कोरोना के टाइम पे जो इंडियन गवर्नमेंट है, फाइनेंस मिनिस्ट्री है, उन्होंने कहा था कि जो लोन्स पे, लोन पे करने थे, लोगों ने लोन लिया था, उस पर इंटरेस्ट पे करना था, उनको वापस करना था, उस पर मॉरेटोरियम लगाया था। So again there is a important update on this कि सुप्रीम कोर्ट ने पूछा है कि implementation, to notify the implementation of a scheme for waiving the compound interest accumulated during the moratorium against loans worth up to 2 crore. तो जब सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा था कि वो इंटरेस्ट नहीं लेंगे बिकॉज ऑफ कोरोना, तो उस दौरान भी इंटरेस्ट एक्यूमुलेट तो हुआ है ना। तो question what Supreme Court is asking, जो लोग हैं क्या उस पीरियड का लोन उनको पे करना है, किस तरीके से पे करना है, so it's regarding that. So that's important thing, उसमें क्या अपडेट होगा दैट विल सी. नाउ ये है फार्मर्स बिल, फार्म बिल से रिलेटेड है, तो इससे रिलेटेड ऑलरेडी मैंने वीडियो बना के इस चैनल पर डाला हुआ है, तो आप ज़रूर उन वीडियोस को देख लीजिएगा। उसमें एग्रीकल्चरल फार्म बिल्स हैं उनके ऊपर, कृषि विधेयक जो हैं, और साथ ही साथ जो आपका एमएसपी है उसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना के डाला है, तो आप ज़रूर उसको देखिए, तो you will get a complete understanding. होगा क्या कि पार्ट्स में वीडियो आएंगे, पार्ट्स में न्यूज़ आएंगी, तो पार्ट्स में न्यूज़ जानने से अच्छा है कि आप पूरा उसका बैकग्राउंड जान लीजिए, क्या लॉज हैं, क्यों उसका विरोध हो रहा है, गवर्नमेंट का क्या कहना है, वो सारे पर्सपेक्टिव को आप जान लीजिए। वीडियो जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा उसका link, otherwise also if you go into the video of this channel तो आपको मिल जाएगा। ओके, नाउ ये न्यूज़ है, this is regarding J and K. J and K में हमको मालूम है कि लास्ट ईयर जो 370 था और 35 ए उसको हटा दिया गया था, उसके बाद से डिटेंशन में रखा गया था। जो पब्लिक सिक्योरिटी एक्ट है उसके तहत इनको डिटेन किया गया था। अब्दुल्ला जो थे, फारूक अब्दुल्ला, महबूबा मुफ्ती, उनको भी। तो गुपकर डिक्लेरेशन एक पैक्ट था जो just before this thing, just before last year ये हुआ था, जस्ट बिफोर रिवोकिंग 370 एंड 35 ए। ये गुपकर उस एरिया का नाम है जहाँ पे इनके घर हैं, और उस वो डिक्लेरेशन हुआ था लास्ट ईयर, और उस डिक्लेरेशन में जो पार्टीज थी जे एंड के की, इंक्लूडिंग पीडीपी, नेशनल कॉन्फ्रेंस और अन्य, तो उन्होंने डिसीजन लिया था कि इसका विरोध करेंगे अगर जे एंड के के स्पेशल स्टेटस को हटाते हैं। तो अभी दोनों रिलीज़ हो गए हैं पीएसए से। मैंने कल बताया था पीएसए के बारे में, you study about the PSA, NSA की तर्ज पे होता है डिटेंशन करने के लिए, if there is a security to of state की सिक्योरिटी पे खतरा है या लॉ एंड ऑर्डर पे, तो उसमें कदम उठा सकते हैं। ओके।
Now, now this is, uh, regarding the changes in Special Marriage Act and Foreign, uh, Marriage Act में, uh, applicable to all regardless of gender. तो जेंडर न्यूट्रलिटी की बात कह रहे हैं जो स्पेशल मैरिज एक्ट है और फॉरेन मैरिज एक्ट है उसमें चेंज करने के लिए, और जो हाई कोर्ट है उसने नोटिस भेजा है सेंटर को कि इसके बारे में अपने जो पॉइंट्स हैं इस पिटीशन में रिगार्डिंग जेंडर न्यूट्रलिटी, न्यूट्रलिटी उसको, अ, उसके बारे में मांगा है। तो let's see what centre response in this. Okay, now next, uh, is related to farm bills और एमएसपी से बहुत चीज़ें आपको दे-, देखने को मिलेगी, and also related to disaster. This is also regarding to disaster management. तो डिजास्टर मैनेजमेंट को आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए, बार बार मैं बता रहा हूँ। And, uh, there are different levels, different, uh, ways, different ways how to tackle disaster management warning. एक तो होता है कि डिजास्टर होने के बाद आप रेस्क्यू एंड रिहेबिलिटेशन कर रहे हो, और एक ये होता है कि how will you inform और how will you alert the citizens before the disaster. जैसे कि साइक्लोन के केस में होता है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है that plays a very important role, district administration and district police plays a very important role, NDRF का बहुत अच्छा रोल होता है। तो इसको अपने नोट्स में बना लीजिए, बार बार रिपीट करने की आवश्यकता ना हो, इसको इस तरीके से आप, अ, बना लेंगे। Okay, now will go to editorial. Editorial एक है पॉलिटिक, पॉलिटिक्स से रिलेटेड। महाराष्ट्र के गवर्नर ने वहाँ के सीएम को लेटर लिखा था regarding the opening of, uh, religious places, so it's regarding that. And, uh, this is regarding जो जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव में इश्यूज हैं। तो मैंने जुडिशरी से रिलेटेड क्वेश्चन ही पूछा था इस, uh, चैनल पे, कई लोगों ने उसका आंसर भी भेजा है, uh, कि जुडिशरी का मैंने पूछा था कि जुडिशरी का फंक्शन कैसे है और कॉन्स्टिट्यूशंस में क्या-क्या प्रोविज़न है regarding the supreme court जजेस, हाई कोर्ट जजेस एंड डिस्ट्रिक्ट जजेस। तो आपने वो प्रिपेयर कर लिया होगा। Now we have to talk about, uh, uh, जो, जो दोनों के बीच में टसल है, बिकॉज यूपीएससी में मे बी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ ले छोटा सा सुप्रीम कोर्ट, uh, के जजेस के फंक्शंस, अपॉइंटमेंट सेक्टर के बारे में, बट मोस्टली जो क्वेश्चंस आएँगे वो कंट्रोवर्शियल, uh, जो आपके टॉपिक्स हैं उस पर रहेंगे, बिकॉज उसी से आप अपने व्यू पॉइंट्स रख पाएँगे। So this time it may, it would be expected, अगर आप इस साल का मेंस दे रहे हैं तो ये एक्सपेक्टेड रहेगा कि जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के बीच में जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन है और जो एलिगेशंस हैं उनके ऊपर आएगा। तो ये आंध्र प्रदेश में हुआ है, आंध्र प्रदेश के जो सीएम है उन्होंने एलिगेशन लगाया था जो वहाँ के हाई कोर्ट है उनके जजेस पे कि, अ, उनके इम्पार्शियलिटी पे। So this is, uh, very important, uh, अब, uh, डेवलपमेंट। इसमें आपको केस स्टडीज़, uh, जो हैं वो कलेक्ट करने पड़ेंगे। केस स्टडीज़ आपके पास रहनी चाहिए, क्या-क्या पुराने जजमेंट्स हैं इससे रिलेटेड वो आपको आपके पास रहना चाहिए।
And then only you will be able to answer it, because, uh, Upsc के क्वेश्चन का आंसर अगर कोई पुराने जजमेंट से, किसी एक्ट से या कोई किसी कमिटी के सजेशन से, इन सबसे अगर आप वो आंसर्स को अपने दे तो that will be more appropriate. आपको खुद के बहुत ज़्यादा सजेशंस देने की आवश्यकता नहीं है, because you are not the expert of that field. तो हमको क्या करना है, हमको कोई भी अगर जजमेंट रहा है regarding the power sharing of judiciary and executive, तो उस पर रिलाई करना है, कॉन्स्टिट्यूशन पे रिलाई करना है। कोई कमिटीज़ हैं जैसे एन जे ए सी वगैरह, उनके ऊपर जो जजमेंट्स हैं या गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू है उसको यूज़ करना है अपना आंसर्स तैयार करने के लिए। तो ये ध्यान रहे कि खुद के आंसर्स जो हैं, अ, वो आपको प्रिपेयर करना है जो रिलायबल सोर्सेस हैं और जेन्युइन जो सोर्सेस हैं। So that's regarding, uh, executive and judiciary. Now this is regarding the weak link in the elementary education chain. Now this is regarding the education. So इसमें बहुत बात कर चुके हैं, समराइज मैं करूँगा, समराइज इस सेंस में करूँगा कि न्यू Education पॉलिसी भी आई है, इसके भी जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो ड्राफ्ट किए जा रहे हैं, किस तरीके से ये इम्प्लीमेंट होगा। इसके अलावा बहुत सारे जो एन जी ओस हैं, they are working in this field, and, uh, again this is also related to, अगर मैं इसको थोड़ा सा एक्सटेंड कर दूं कि N G Os are working in this field, so they may be needing fund. कुछ एन जी ओस ऐसे होंगे कि जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन से, uh, रन करते हो, तो उससे अगर रिलेटेड है तो नया जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्ट आया है तो it may impact it. So F C R A से रिलेटेड एक वीडियो मैंने बनाया है, आप इस चैनल पर ऑलरेडी मैंने डाला है कि किस तरीके से एफ सी आर ए में, अ, जो फंड है बाहर से फॉरेन कंट्रीब्यूशन है वो इम्पैक्ट होगा, तो वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा there are certain good things, good work being done by N G Os, तो वो आपने आप नोट में, अ, रख लीजिए, नोट में अपने डाल लीजिएगा। And apart from that, uh, right to education act है, uh, that is also important, तो उसके जो इंपॉर्टेंट प्रोविजन है that should be in your note. तो मैं आपको ये समराइज कर रहा हूँ because इसके बारे में हम बहुत सारी बातें कर चुके हैं ऑलरेडी। आपको नेशनल Education पॉलिसी पे आप ऑलरेडी जानते ही होंगे, और नहीं जानते हैं तो डिटेल मेरे, मेरे पुराने वीडियोस आप देख लीजिए। मेरा टारगेट ये है कि हम लोग इसमें कई पर्सपेक्टिव्स को इंक्लूड करें। तो अगर आप एग्ज़ाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपका एक फोल्डर होना चाहिए या आपका नोट्स होने चाहिए, कॉपी होनी चाहिए, उस नोट्स में जो भी चीज़ नहीं आती है उसको ऐड करना है। तो ये जो एन जी ओस वगैरह का इशू है तो इस, इसको लिंक कर देना है फॉरेन कंट्रीब्यूशन से भी, कि उसमें, अ, उसको रेगुलाइज कर दिया गया है, या उसमें दोनों ही पर्सपेक्टिव है। एक तो you can go negative कि बाहर से फंड नहीं आएंगे, दूसरा ये है कि गवर्नमेंट ने उस पर रेगुलेशन किया है तो ये इंश्योर होगा कि जो फंड आएगा बाहर से वो सही चीज़ों पे खर्च होगा, क्योंकि उसमें बहुत सारी, अ, प्रोविजंस किए हैं गवर्नमेंट ने।
तो वो अच्छे अच्छे प्रोविजंस हैं उसमें कि ये इंश्योर करेंगे कि आप जो है मनी लॉन्ड्रिंग नहीं कर पाएंगे। मतलब आप फंड तो मंगाओगे Education के नाम से और खर्च करोगे किसी और चीज़ पे, तो गवर्नमेंट ने ऐसे कुछ उसमें हैं गाइडलाइंस, आप उस वीडियो को देखिए तो आपको मालूम चलेंगे। तो वो आपको बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा वो वीडियो। वो वीडियो में जो वो एक्ट है नया, वो एक्ट के जो पॉइंट्स हैं that will help you in many field, not only in education but health also, या जितने भी आपके जितने भी सोशल वर्क हैं पॉवर्टी के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट पे, जितनी भी एजेंसीज हैं, एन जी ओज या जो कमिटीज़ काम करती हैं, if if they are getting the foreign funds, तो उनके रेगुलेशन से काफ़ी फ़ायदा होगा। तो you must see that video और उसके पॉइंट्स अपने नोट में लिख लीजिएगा, जो भी पॉइंट्स मैंने वहाँ बताए हैं। Now this is regarding the manufacturing. तो मैन्युफैक्चरिंग के बारे में भी काफ़ी हमने बात किया है। uh, हमने बात ये किया था कि कोरोना के बाद में आत्मनिर्भर भारत के तहत प्रोडक्शन लिंक इंसेंटिव स्कीम ये स्टार्ट किया गया था। उम्मीद ये की जा रही थी कि जो चाइना से कंपनीज हटेंगी because of corona and because of non responsive behaviour of China and China से मैन्युफैक्चरिंग डिपेंडेंसी कम करने के लिए, तो India will get benefit of getting those company in India, मतलब वो कंपनीज हट के इंडिया में आएगी। बट फैक्ट ये है कि इसमें भी कंपटीशन है between the South East Asian जो कंट्रीज हैं उनके बीच में एंड इंडिया के बीच में। तो ये स्कीम के बाद में uh, कुछ छूट मिलेंगी अगर हम जो प्रोडक्शन जो है अगर इंडिया में कर रहे हैं तो उसमें कुछ छूट मिलेगी। तो इसके तहत आईफोन और बाकी कुछ कंपनीज हैं उन्होंने कमिटमेंट दी है इंडिया में स्पेंड करने के लिए, इंडिया में कंट्रीब्यूट करने के लिए, और उस इंसेंटिव से जो इंडिया की मैन्युफैक्चरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी, ये उम्मीद की जा रही है कि यहाँ पे मोबाइल में खासकर मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग में India will get a boost. So इसमें अलग-अलग डेटा दिया हुआ है, जैसे एप्पल है, शाओमी है, ओप्पो है, वन प्लस है, तो ये इंडिया में इन्वेस्ट करेंगे। Okay, so that's one part. तो इसका डेटा आप रख लीजिए। उसी की तर, उसी की तर्ज पे आ, अन्य जो पॉइंट्स हैं वो भी पॉइंट्स दिए हुए हैं कि किस तरीके से, जो मैं आप, आपको ये बता रहा था कि साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज़ हैं उनमें किस किस तरीके से क्या-क्या प्रोविजंस हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट जो फैक्ट है वो ये है कि जब से चाइना पे ये टाइटने टाइटनिंग की गई है तो उसने क्या कर दिया है कि उसने जो अपना सामान है बन रहा है चाइना में, बट वो रूट कहाँ से किया जा रहा है, साउथ ईस्ट एशियन कंट्री से। फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है इससे हमारा, तो उनके थ्रू वियतनाम हो गया, लाओस, कम, कंबोडिया, इनके थ्रू रूट कर रहे हैं। तो इंडिया ने उस पर उसको भी टाइटनिंग की है और नए रूल लागू किए गए थे कि कुछ परसेंटेज होना चाहिए, अगर कोई भी अगर आप सामान इंपोर्ट करते हैं चाइना से तो उस पर कितना आपने इन्हेंसमेंट किया उसकी क्वालिटी में, that also will be decided at the ports. Sea port से अगर आप सामान भेज रहे हैं तो वहाँ पे चेक किया जाएगा। तो वो, वो भी पॉलिसी जो है इंडियन गवर्नमेंट ने लागू कर दिया है, जिससे कि एंटी डंपिंग पॉलिसीज़ इन्हें बोलेंगे कि सस्ती चीज़ों को भारत में भेज के भारत के जो जो प्रोडक्शन है उनको अफेक्ट करने का। So this is a good articles, आप लिख लीजिएगा। And then there is a section regarding the World Trade Organization, उनके भी जो पॉइंट्स हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं, उन, उनको, उनसे भी अबाइड करना है। Okay, that's regarding the economics. Okay, next is, uh, labour data lost. ना ये लेबर से रिलेटेड है, इसके बारे में लेबर लॉ से रिलेटेड ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया है, अ, बहुत ही अच्छा वीडियो, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। उसमें मैंने ये सारे जो लेबर लॉस के बारे में बात किया गया है उन सबको समराइज़ किया है और इसके इंपॉर्टेंट जो पॉइंट्स है वो सारे मैंने डाला है। उसी के तर्ज पे गिग इकोनॉमी के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, platform economy, platform workers, gig workers, इन सब पे। तो ये दो वीडियो है, वो लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, उन वीडियोस को ज़रूर देखिए ताकि आपको बैकग्राउंड मालूम रहे। और कुछ इंपॉर्टेंट डेटा आपको चाहिए तो आप इसमें से अगर आप ले सकते हैं, अदरवाइज उस वीडियो में मैंने आपको डेटा भी प्रोवाइड किया हुआ है, तो you can rely on that. Now this particular information is regarding the RBI. So RBI की मॉनेटरी पॉलिसी का जो रिव्यू था वो हुआ। हमें मालूम है कि, अ, जो रेपो रेट है उसमें कोई भी चेंज नहीं किए गए, and as of now inflation पे जो है, इन्फ्लेशन पे बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन आरबीआई नहीं कर रहा है। हमें मालूम है कि RBI, Reserve Bank of India, mostly monetary policy में इन्फ्लेशन को टारगेट करता है, कोशिश करता है कि इन्फ्लेशन एक लिमिटेड, अ, रेंज में रहे, 4% से नीचे रहे, लेकिन अभी जो इन्फ्लेशन है वो 7% से ऊपर निकल चुका है। इससे रिलेटेड क्वेश्चन मैंने ऑलरेडी पूछ चुका हूँ, ऑलरेडी पूछा था कि रिटेल इन्फ्लेशन क्या है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स क्या है, ये सब सारी चीज़ें पूछी थी मैंने 2 दिन पहले ही। अगर आपने आंसर दिया वेल एंड गुड, नहीं दिया तो इसको पढ़ लीजिए, ये भी एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस हैं कोई भी अगर आप एग्जाम दे रहे हैं, खासकर Upsc में। सो Upsc की जो मॉनेटरी पॉलिसी में जो चेंजेस ये हुए हैं कि इन्फ्लेशन को टारगेट ना करके इकोनॉमिक ग्रोथ को टारगेट किया जा रहा है, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इससे बन सकता है। तो आपको ये सारे कॉन्सेप्ट मालूम होने चाहिए कि इन्फ्लेशन क्या है। आरबीआई का मैं ऑलरेडी पूछ चुका हूँ कि आरबीआई कब इस्टेब्लिश हुआ था, क्या क्या इसके पॉइंट्स हैं, इसके कमेटी के बारे में I have asked you, and अभी क्या फोकस है that also I have asked you. तो पूरा आप कर लीजिए और साथ ही साथ एफआरबीएम जो एक्ट है उसको भी स्टडी कर लीजिए कि किस तरीके से RBI is governed by FRBM act, उसको भी आप देख लीजिएगा। Okay, now this is, this particular thing is related to MSP, MSP से रिलेटेड है ना। इसका मैं ऑलरेडी बता दिया कि इससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस एमएसपी से रिलेटेड, उसको आप जरूर देखिए। एमएसपी सारी चीज़ें बात की हमने। यहाँ से आप डेटा ले सकते हैं, यहाँ से आप डेटा ले लीजिए, ये जो पर्टिकुलर टेबल है इससे आप डेटा लेके अपने नोट्स में डाल दीजिए। सो, सो that, uh, इसमें से आप you can expect, uh, certain questions. अगर आप मेंस का लिख रहे हैं तो you can expect question related to agriculture. इस बार भी जो प्री था, प्रीलिम्स था, प्रीलिम्स में भी एग्रीकल्चर और ज्योग्राफी और सॉयल ये सब बहुत क्वेश्चन आए थे। तो मेंस में भी 100% आपको इस पर्टिकुलर डोमेन में, अ, आराम से आपको अच्छा वेटेज होने वाला है इसका। तो आपके डेटा इंपॉर्टेंट होना है, ये डेटा आपके सीधा नोट्स में जाना चाहिए। Okay, now let's see next, what's the next thing.
बिहार में इलेक्शन है, वी ऑल नो द, और इलेक्शन में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये है कि नए कोरोना के टर्म्स में जो इलेक्शन में चेंजेस हुए हैं, किस तरीके से क्या-क्या नॉर्म्स फॉलो किए जा रहे हैं, क्या-क्या गाइडलाइंस फॉलो किए जा रहे हैं, वो आप सारे लिख लीजिएगा अपने नोट्स में। जब आप वोट डाल रहे हैं किस तरीके से पीपीई किट पहनना है और मास्क का यूज़, सैनिटाइजर्स का use, so that should be in your notes. Okay, now next another thing is related to north east states. इसमें है नागालैंड। नागालैंड के पीस टॉक से संबंधित है। I have already told you so many times, कई बार मैं आपको पढ़ा चुका हूँ कि नागालैंड में जो पीस प्रोसेस है अंडरवे, जो एन एस सी एन है वो जाता है, वो चाहता है ग्रेटर नागालिम बनाना। ग्रेटर नागालिम क्या है? नागालैंड और उसके जो एडजॉइनिंग स्टेट्स हैं उन एरियाज़ में जो नागा लोग इनहेबिटेड हैं उनको मिला के नागा, नागालिम बनाना, और साथ ही साथ वो चाहते हैं कि म्यांमार का भी एरिया मिला, मिला के एक अलग कंट्री बना दे। N S C N I am ऐसा चाहता था, बट, uh, इंडियन गवर्नमेंट की जो पीस प्रोसेस चल रही है तो वहाँ के जो गवर्नर है आर एन रवि, उन वो इंटरलॉक्यूटर थे, वो बातचीत कर रहे थे और, uh, एक एग्रीमेंट 2015 में साइन हुआ था इंडियन जो गवर्नमेंट है और N S C N I am के बीच में, और बेसिकली ये था कि उनकी जो डिमांड है ग्रेटर नागालिम बनाने की, अ, उस, उस दिशा में काम करने के लिए था। तो वो पीस प्रोसेस में ऑलरेडी काफ़ी कुछ डिसाइड हो चुका है। नाउ इट्स अ टाइम कि वो टेबल किया जाए और उस पर एक्शन लेने का। So that's going on. Let's see, uh, क्या होता है। ग्रेटर नागालिम अलग कंट्री तो फॉर ऑब्वियसली वो बनेगा नहीं, because the question of integrity of India, so Indian government is not going to compromise in that. So N S C N को ये करना पड़ेगा कि ग्रेटर नागालिम में जो अन-, अनदर स्टेट्स हैं उनको मिला के क्या सेपरेट स्टेट या नागालैंड को और एक्सपेंड करने, एक्सपेंड करने का होगा। So that we will have to see. Now you do one exercise, आप एक एक्सरसाइज करिए इसमें, चूँकि ये एन एस सी एन, अ, और ये नागालैंड इशू है, तो आप मुझे बताइए कि नए स्टेट बनाने का या फिर स्टेट की बाउंड्रीज अल्टर करने का क्या प्रोसीजर है as per the constitution of India, कौन सा कानून है? कानून मैंने आपको बता दिया कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से ग-, गवर्न होगा। तो now tell you tell me the process कि अगर कोई नया स्टेट बनाना है या स्टेट को एक्सपेंड करना है या कम करना है तो what should be, would be the procedure, और वो कौन से, अ, कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से आर्टिकल्स के तहत गवर्न होगा। So you write that. Now this is regarding the Assam NRC. तो असम एनआरसी के बारे में भी मैं कई बार बता चुका हूँ कि असम में एक पूरा इसका, अ, इसकी पूरी एक हिस्ट्री है और इस हिस्ट्री में कम्स 1947, देन 1971 जब ईस्ट पाकिस्तान बना था और बांग्लादेश से काफ़ी लोग उस दौरान पे 70 और 71 के दौरान काफ़ी लोग माइग्रेट हुए थे। देन फिर वहाँ पे अलग-अलग सर्वे हुए और सिटीजन रजिस्टर्स बने, तो ये एक बहुत बड़ा वो है। लेकिन अभी फ़िलहाल आपको ये जानना है कि जो एनआरसी अभी क-, कंक्लूड हुआ है 18-19 में, तो उसमें एक लिस्ट पब्लिश की गई है और इस लिस्ट के अकॉर्डिंग जो 20 लैक्स लोग हैं, 19 लैक्स, वो एक्सक्लूड हो चुके हैं फाइनल एनआरसी से। तो फाइनल जो एनआरसी है, national register, national register of citizens है, उनमें अराउंड नाइनटीन लाख लोगों का नाम नहीं है, तो उन पे एक्शन लिया जाना है। तो एक्शन लेने के लिए उन-, उनको करना ही है कि फॉरेन ट्रिब्यूनल्स में उनको अपील करना था, जो फॉरेन ट्रिब्यूनल्स वहाँ पे बने हुए हैं आसाम में। तो बेसिकली ये लोगों को डिसाइड किया जाएगा कि what to do with them, क्योंकि वो इंडियन सिटीजन्स में काउंट नहीं होंगे। तो ये फॉरेन ट्रिब्यूनल्स में वो अपील करेंगे कि नहीं वो इंडियन सिटीजन्स हैं और उनके पास, अ, उनका नाम गलत निकाला गया है, तो वो वहाँ पे कंसीडर किया जाएगा। और कोरोना की वजह से उसका जो टाइमिंग था वो एक्सटेंड, एक्सटेंड हो चुका है, तो they are going to get further few days, कुछ और उनको दिन मिल, मिलेंगे जिस, जिसमें वो ये प्रूव कर सकेंगे कि they are not foreigner. Okay, now this is regarding, uh, Union Cabinet has approved a project partially funded by World Bank to carry out a reform agenda in governance of school education and improve data and assessment. बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। तो ये, ये एक नया है, the STARS program is partly funded by World Bank. तो वर्ल्ड बैंक के द्वारा फंड होने जा रहा है और ये है स्टार्स प्रोग्राम। क्या प्रोग्राम का नाम है? The strengthening teaching learning and results for states, STARS, याद रखिएगा। प्रोजेक्ट है ये, और तो इसका प्रोजेक्ट कॉस्ट कितना है? 5718 करोड़ है। वर्ल्ड बैंक के सपोर्ट से हो रहा है। वर्ल्ड बैंक इसमें 3700 करोड़ इसमें कर रहा है। प्रोजेक्ट का एक, अ, इंपॉर्टेंट पार्ट है परख, performance assessment review analysis of knowledge and holistic development by national assessment centre. तो ये इसको याद रखिएगा, ये स्टार प्रोजेक्ट है, वर्ल्ड बैंक की मदद से ये शुरू किया जा रहा है और 6 स्टेट्स के लिए ये मॉनिटर किया जाएगा। Okay, okay, so that's regarding, uh, the star project. Now next news, next related to international relation. International relation में we all know US, US में देयर इज इलेक्शन, नवंबर में इलेक्शन होने जा रहा है, so will keep eye on that. Now this is regarding China. China में फोर्टियथ एनिवर्सरी बनाई है establishment of first economic zone. Shenzhen प्रांत में पहला एस ई जेड बनाया गया था, चालीसवीं, अ, एनिवर्सरी है, मतलब नाइनटीन एटीन में, 1980 में बनाया गया था। तो चाइना का आप इतिहास पढ़े तो, अ, इतिहास में आप पढ़ेंगे तो आपको मालूम चलेगा कि नाइनटीन एटीज़ का ये दौर था जब चाइना ने रिफॉर्म मेजर्स लिए थे, और उस रिफॉर्म मेजर के बाद में जो चाइना की इकोनॉमी है बहुत तेज़ी से बढ़ी है। बेसिकली अपना मार्केट उन्होंने ओपन किया था और मैन्युफैक्चरिंग में वो लीडर बन गए थे। सो दैट्स अ हिस्ट्री। अगर आप चाइना की हिस्ट्री आप जानना चाहें तो आप इसको पढ़े, बहुत इंटरेस्टिंग है और इसमें कई लीडर्स थे उस समय के, उन्होंने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था।
चाइना, इंडिया भी एस ई जेड जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है टू थाउजेंड्स के आसपास, लेट नाइन्टीज़ टू थाउजेंड के आसपास इकोनॉमिक, स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो मॉडल यूज़ किया सर्विसेज सेक्टर के लिए ज़्यादातर इंडिया ने यूज़ किया था। तो इंडिया को भी सॉफ्टवेयर में जो सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट है और सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री या सर्विसेज सेक्टर है उसमें उसका काफ़ी फ़ायदा मिला स्पेशल इकोनॉमिक जोन, अ, बनाने का। Now you tell me what is special economic zone. Special economic zone हम देख रहे हैं कि कॉमन, अ, थ्रेड है चाइना के ग्रोथ में भी और इंडिया के। तो you write the special, what is special economic zones and, uh, क्या ये आज भी कारगर है या ये इसका दूसरा मॉडल, अ, लागू, अ, आवश्यकता है, uh, some different kind of model should be there. तो आप उसको रिसर्च करिए और आप लिखिए, अ, आप लिखिए। जैसे मैंने आपको बताया मैन्युफैक्चरिंग के लिए परफॉर्मेंस लिंक्ड, अ, इंसेंटिव्स प्रोवाइड कर रही है गवर्नमेंट, तो इसी तरीके से एक टाइम पे स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स का प्रोग्रा-, प्रपोजल था और उसमें काफ़ी फ़ायदा हुआ, तो आप उसको रिसर्च करके लिखिएगा। Now this is, uh, news, Pakistan re elected to UN rights body. तो पाकिस्तान का री इलेक्शन हो गया United Nation Human Right Council, U N H C R, U N H C R में, काउंसिल में। और, uh, जो यूनाइटेड, जो पाकिस्तान है उसका ह्यूमन राइट रिकॉर्ड्स बहुत ख़राब है, उसके बावजूद भी जो, अ, पाकिस्तान है उस, उसमें हो गया। और out of 193 Pakistan secured 169 votes, Uzbekistan को 164 मिले, चाइना को 150, चाइना को 139, नेपाल 150 and Saudi Arabia 90। So okay, so this is important thing. ये इंपॉर्टेंट इसमें ये है कि coalition of human rights groups from Europe, the US and Canada called on UN member state to oppose the election of China, Russia, Saudi Arabia, Cuba, Pakistan, Uzbekistan, saying their human rights record make them unqualified. Okay, Russia and Cuba running unopposed also won those seats. Russia and Cuba भी सीट जीत गए। Pakistan is currently serving on the HRC, Human Rights Council, since January 1, 2018. With its re-election, Pakistan will continue as a member for another 3-year term. मतलब नेक्स्ट 3 ईयर टर्म्स के लिए ये फिर कंटिन्यू करेंगे। Okay, so this is important news, this is very, uh, intriguing कि, uh, डिस्पाइट जो पाकिस्तान के खिलाफ इतने ह्यूमन राइट वायलेशन के केसेस हैं उसके बाद भी Pakistan has manage. So that's why अगर आपको याद होगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर है उन्होंने ये कहा था कि यूनाइटेड नेशंस में जो रियल कुछ चेंजेस की आवश्यकता है और वो रियल चेंजेस आने का टाइम हो चुका है। Okay, now next is related to economics. Meanwhile आप इसमें आप ये पढ़िएगा ज़रूर कि what is U N H R C, United Nation Human Right Council है, यू एन एच आर सी क्या है, क्या फंक्शनिंग है, कहाँ पे सिचुएटेड है, तो आप उसको ज़रूर लिखिएगा because ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, तो आप वो लिखिएगा। और यू एन एच आर सी का observation as compare to India also you comment on that, और वो भी आप लिखिएगा यू एन एच आर सी से रिलेटेड, ये इंपॉर्टेंट, uh, है ये, तो आप इसको ज़रूर मेंशन करिएगा कमेंट्स में।
Now it's economics. Economics में ऑलरेडी मैं हमने बात कर लिया आरबीआई के बारे में। ये है पब्लिक डेप्ट रेशियो टू राइज टू 90%। तो आईएमएफ ने ये क्या है, India's public debt ratio which remarkably remained stable at about 70% of GDP since 1991 is projected to jump by 17% to almost 90%. क्योंकि, अ, जो पब्लिक स्पेंडिंग है कोरोना की वजह से वो इस इंक्रीज होने के बाद में पब्लिक डेप्ट रेशियो जो है वो 90% हो जाएगा इंडिया का। ठीक है, तो, अ, ये किसने कहा है? ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है, उन्होंने कहा है। तो आप ये बताइए कि ये पब्लिक डेप्ट रेशियो जो है वाई इज इट इम्पॉर्टेंट? इससे ये फिजिकल, अ, जो प्रूडेंस है या जो इन, अ, कंट्री, किसी भी कंट्री की फिजिकल पॉलिसी होती है उसमें, अ, क्या, कैसे ये, अ, अफेक्ट करता है और क्या ये इंडिकेट करता है, तो आप ये इसको ज़रूर मेंशन करिएगा। ओके, तो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। क-, कोरोना के बाद में बहुत सारी डेवलपमेंट पॉलिटिकल फील्ड में, इकोनॉमिक्स फील्ड में खासकर हो रही है, इंटरनेशनल रिलेशंस में। तो ये जितने भी इकोनॉमिक कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको बताते जा रहा हूँ। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। आई एम श्योर आपने अगर एग्ज़ाम दिया होगा या एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये पता होगा पब्लिक डेप्ट रेशियो, लेकिन तब भी अब हमें, अ, जो मेंस है उसके हिसाब से ये आंसर मालूम होना चाहिए कि जो पीडीआर है, पब्लिक डेप्ट रेशियो, वो है क्या और कैसे वो अफेक्ट करेगा इकोनॉमी को और क्या इंडिकेट करता है वो और कैसे कैलकुलेट होता है। तो ये सब चीज़ें आप मेंशन करिए। मैं जितने भी ऐसे टर्म्स हैं, जो भी इंपॉर्टेंट, अ, टॉपिक्स हैं वो आपको मैं बताते चलूँगा। जैसे आईएमएफ का है तो आईएमएफ का मैंने कल ही पूछा था कि आईएमएफ, अ, क्या है, कब ये इस्टेब्लिश हुआ था, क्या इसकी कमिटमेंट्स हैं, क्या इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स ये पब्लिश करता है, तो ये पूरा पढ़ जाना है। अ, जैसे ही पेपर में अगर कोई भी इंपॉर्टेंट, अ, टर्म्स आता है तो आपको 360 डिग्री उसको एनालिसिस कर लेना है, अपने नोट्स बना लेने हैं। For example IMF, World Bank, जैसे फॉर एग्जांपल आज वर्ल्ड बैंक भी आया है कि World Bank is helping India in star project, तो आपको स्टार प्रोजेक्ट के बारे में मैंने बता दिया, लेकिन वर्ल्ड बैंक के बारे में I will not tell you because वो एक इंपॉर्टेंट और सेपरेट टॉपिक है that will take lot of time. तो इस छोटे से वीडियो में सिर्फ, uh, मैं आपको जो टॉपिक्स है वो बताते जा रहा हूँ कि जो आपको ध्यान रखने हैं, कुछ सेल्फ स्टडी करना है। But if you have any doubts, अगर आपको लग रहा है कि आप नहीं उस, uh, उसको कॉन्सेप्ट को तैयार कर पा रहे हैं, you are not able to prepare that particular concept या पर्टिकुलर टॉपिक, तो you can write into the comments. I will prepare a separate video and put it on the channel अगर आप, आप अगर उसको नहीं कर पा रहे हैं। But I am sure World Bank, I M F, public debt ratio, इस सब के बारे में सफिशिएंट नोट्स हैं, सफिशिएंट बुक्स हैं। ऑलरेडी मैंने बताया था इकोनॉमिक्स के लिए आपको पढ़ना है तो रमेश सिंह की बुक्स पढ़ सकते हैं, एनसीईआरटी की बेसिक बुक्स आप पढ़ लीजिए, नहीं तो otherwise on internet you can, you will get to know all this information. But ज़रूरी क्या है? ज़रूरी ये है कि वो सब इन्फॉर्मेशन या तो किताबों में है या फिर वेबसाइट पे है।
लेकिन हमें वहाँ से लेके अपने दिमाग में डालना है, सो दैट, uh, हमसे जब पूछा जाए एग्ज़ाम में, इंटरव्यू में, तो हम उसको आंसर करें, तभी हमारी इतनी मेहनत का फ़ायदा है। तो आप उस काम को करिए, वही मैंने आपको टास्क दिया है कि वहाँ से लीजिए और आंसर उसको लीजिए एंड then उसका आंसर भी लिखिए। कमेंट्स में आप लिखिए, भले ही समराइज़ करके लिखिए कि क्या है वर्ल्ड बैंक क्या है, you write in into short, that is fine, लेकिन आप उसको करिए, तभी आपको सारे पॉइंट्स याद रहेंगे। So that's my, that's my effort, that's why I am putting so much of effort कि आपको इशू फ्लैग करने के साथ साथ इसकी भी तैयारी कराते चले कि जब वो टॉपिक आ गया उसको वहीं हमने प्रिपेयर कर लिया, we don't wait for the D day, तो उसको कर लीजिएगा। रेस्ट ऑफ द थिंग्स वो मैंने कवर कर लिया है। Okay, so that's all for today's current affairs. जो भी हमारे साथी नए जुड़े हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करते रहेंगे। Thank you, good bye.